तू मारेगा मुझे तुम सब यह मुझे मारने कट्टा हुए हो अरा तुम्हारा खुद का कोई इमान दरम नहीं है तुम मारोगे मुझे और एक बात बता पिछले साल तो कोई और आया था मारने मुझे इस बार वो नहीं है या तुम सब अंदर से एक जैसे के जैसे हो ठीक बीड़े कट्टी हुई है मुझे मारने के लिए आज मैं माता सीता को लेकर गया था इसलिए मारने के लिए कट्टे हो है ना तुम सब आज आ मैं मानता हूं मेरी गल्ती लेकिन माता सीता को किसी कारागरा मैं नहीं सबसे उत्तम वाक्टी गाती उसमें रखा था मैंने और हाथ लगाना तो दूर गलत नजर से देखा तक नहीं था मैंने माता सीता को और तुमारे यह चोटी-चोटी बच्चियों को दरिंदे उठा कर लेकर चले जाते हैं उनके साथ रेप करते हैं उनको तो तुमने कभी ऐसे खटाओ कर जलाये नहीं वो दरिंदे क्यों खुले आम गूम रहे हैं आज भी मुझे ये बताओ आये मुझे जलाने अब चोटे तू बता मैं तो सभी वेद और ग्रंतों का ज्याता हूँ तूने कौन सी वेद ग्रंत या पुस्तक पढ़ी है मुझे ये बता पांचुई फेल मेरे समक्ष बोलेगा तू चुप चाप खड़ा दू देख मुझे ना किवल संगीत का शौक है बलकि सभी रागों का सुरों का और वाद्देयंत्रों का ज्यान भी है और तुम लोग तुम्हारा भी कोई जमीर नहीं है भगवान पलटते समयने लेते तुम काम हुआ तो ठीक तो चलो महादेव के पास हुए तो चलो महादेव के नहीं हुए तो चलो इस बार बाला जी के चलते हैं क्या हुआ गुसा आरा है मेरे उपर तुम लोग मेरे बारे में क्या सोचते हो मुझे कुछ फार्ट ने पड़ता लेकिन एक बात कान खोल के सुन लो मैं चाहिए कैसा भी हूँ लेकिन तुम्हा इस मंत्री जैसा कदापी नहीं हूँ मैं मेरे राजपाठ में जनता प्रसंद रहती थी खुश रखता था मैं उन्हें इसकी तरह पठाकों की चोरी कभी नहीं की मैंने बोलू बतादू सभी को ये दुष्ट ये तुम्हारा मंत्री दुष्ट एक नंबर का ये काग्जों में लिखता है कि रावन दर्न के लिए 50 पेटी पठाकों के लगे और लगाता पाँच भी नहीं है ये सब इसके घर पे जा रहे हैं और तुम लोग क्या कहते हो बुराई पर अच्छाई की जीत कहां हुई कहां हुई बुराई पर अच्छाई की जीत जब तक तुम्हारे मन में चोरी गद्दारी लालच वासना द्वेश एहंकार जैसी भावनाए जीवित है बुराई कैसे मरेगी बुराई मरी नहीं सकती तुम लोग मुझे खत्म करने आयो न अरव मेरा खत्मा तो मेरा एहंकार कभी कर चुका अब अगर मारना है जलाना है तो अपने अंदर छुपे रावन को जला उसको मारो सच्चाई और अच्चाई को अपना लो बुराई अपने आप खत्म हो जाएगी और तुम मुझे जलाने के उद्देशे से ही आये हो तो मैं तुमें बता दू कि सिर्फ छोटे बच्चे ही आज की तारिक में मुझे जला सकते हैं क्योंकि उनके अंदर चोरी, कद्दारी, लालच, घणा, वासना, द्वेश, एंकार जैसी भावनाय नहीं है असल मैं वही है इश्वर का स्वरूप ए लड़के लगा दे आग फिर से जला दे अगले साल फिर आऊंगा मैं जलने के लिए लेकिन अगले साल मैं देखूंगा कि आप लोगों ने अपने अंदर के रावन जलाय हैं या नहीं खुश है अभी आप सब एक बार फिर से आपका रावन जल रहा है